कैमरामैन से कहेंगे कि ज़रा पीछे दिखाएँ कि किस तरीके से कल अहिनवार धाम में लगने वाले मेले के लिए तैयारियाँ चल रही हैं। या
ये या ऋषि जो यह ऋषि जो वंश चरात्र के चंद्रमा और चंद्रमा बुध बुध के पूर्वा पूर्वक आयु आयु के नहुस हुए।
तो ऋषि जो थे वो श्राप दे दिए तो वो जो है सर्प योनि में आ गए।
लिए जानकारी बताने के लिए हमारे साथ मंदिर के वरिष्ठ पुजारी मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं कि मंदिर का क्या इतिहास है। बाबा जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हाँ आपका सबका स्वागत है। ये
बाबा जी आप अपना पूरा परिचय दीजिए।
लखनानंद सरस्वती अहिनवार धाम, श्री सच्चिदानंद सरस्वती वैदिक सेवा ट्रस्ट अध्यक्ष।
ये मंदिर का इतिहास क्या है, कब इसका निर्माण हुआ होगा,
इसका बहुत प्राचीन इतिहास है। चंद्रवंश में एक नहुस ययात ऋषि जो ययात ऋषि जो वंश चरात्र के चंद्रमा और चंद्रमा बुध बुध के पूर्वा पूर्वक आयु आयु के नहुस हुए। नहुस ने इनके नहुस के जब ये देव इंद्र लोक पद संभाला, इसके पहले एक वृत्तासुर दैत्य था, उसको देवता लोग किसी तरह से जीत नहीं पा रहे थे, तो महात्मा दधीच की हड्डी लाए, इंद्र के द्वारा प्राप्त हुई, जिनके द्वारा तीन हथियार बने, सारंग, वज्र, पिनाक। सारंग भगवान विष्णु को प्राप्त हुआ, विष्णु और शंकर जी को पिनाक, वज्र जो है इंद्र को प्राप्त हुआ। इंद्र के द्वारा उस वज्र से वृत्तासुर का वध किया गया। उसकी ब्रह्महत्या जो है इंद्र में मूर्तिमान हो गई। इंद्र भाग करके जाकर के छुप करके कमलनाल में हजार एक हज़ार वर्ष में छुप करके तपस्या की। वो पद खाली हो गया तो उसी पद पर देवराज नहुस की नियुक्ति हुई, उनका राज्याभिषेक हो गया।
ये किस युग की बात होगी?
ये द्वापर युग की बात है। काफ़ी समय तक शासन किया। उसके बाद एक दिन देवर्षि नारद आए तो कहा आधे इंद्र प्रणाम, तो कहा आधा इंद्र से क्यों संबोधन किया? कहा कि शची के बिना ये सिंहासन अधूरा है। तो नहुस ने शची के पास संदेश भेजा कि आप हमारी अर्धांगिनी बन जाओ। तो शची ने देवगुरु बृहस्पति से बतलाई। देवगुरु बृहस्पति ने बतलाया कि आप नहुस पे आदेश करो कि सप्तऋषियों की पालकी में आए। तो नहुस ने सप्तऋषियों को आदेश किया, सप्तऋषि पालकी लेकर के चले तो कहा सर्प सर्प चलो, उसमें अगर जिन्हें श्राप दे दिया कि सर्प हो जाओ। नहुस यही चंद्र सरोवर है, यहाँ पर सर्प योनि को प्राप्त हुए। फिर ऋषियों का इनको आशीर्वाद मिला कि तुम्हारे वंश में जब धर्म का अवतरण होगा उनके द्वारा तुम्हारा उद्धार होगा। तो ये वनवास की अवस्था में आकर के पांडव सर्प योनि से इनका उद्धार हुआ, तभी इस स्थान का नाम अहिनिवारण हुआ। ये पूर्णतम तीर्थ है, यहाँ के बगैर गया का कार्य पूर्ण माना गया। और दूध रखा जाता है, दूध एक साल जो है सुरक्षित रहता है, उसमें दूध में कोई विकृति नहीं आती है, हो आती है। दूध बिगाड़ने वाले वहाँ पर वायरस नहीं पाए गए। और सरोवर में जो खुदाई में जो आज भी भस्म मिलती है, आज की हवन की भस्म से उसमें सोलह गुना ज़्यादा पावर पाया गया। ये दस विशेषज्ञों द्वारा बात सिद्ध हुई है।
अच्छा, यहाँ जो मेला लगता है पूर्ण कार्तिक पूर्णिमा के मौके पर, इसकी क्या मानता है?
कार्तिक ये चतुर्दशी जो है महत्व महत्वपूर्ण जो है एक मेला लगता है चतुर्दशी को दीपावली के एक दिन पहले, और नहुस का उसी तिथि में जो है इनका उद्धार हुआ सर्प योनि से, इसलिए न वो पहले नर्क चतुर्दशी था, जब उनका उद्धार हो गया तो नर्क चतुर्दशी आज भी कहते हैं, जब इनको श्राप हुआ तभी ये नर्क चतुर्दशी हो गई, तो ये इनका ये वो चतुर्दशी नहुस चतुर्दशी है। और ये कार्तिक पूर्णिमा का मेला एक ये मेला लगता है।
तो ये थे हमारे साथ मंदिर के वरिष्ठ पुजारी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि ये इतिहास का बहुत ही प्रसिद्ध और मशहूर मंदिर है।
हाँ। जैसे ये मंदिर पर।
यहाँ पर दूर दराज से लोग आते हैं दर्शन करने। और भी हमारे साथ मौजूद हैं। बाबा, क्या नाम है आपका?
हमारा भारत सिंह है।
भरत सिंह।
आलमबाग के रहने वाले हैं।
आप यहीं मंदिर में रहते?
नहीं आलमबाग।
आलमबाग में रहते हैं।
हाँ।
यहाँ दर्शन करने आए हैं।
हाँ दर्शन करने आए हैं।
तो कब आए थे आप दर्शन करने?
हम आज आए हैं।
आज आए हैं।
हाँ।
मेला कल है, कल रुकेंगे आप?
हाँ कल रुकेंगे अब तीन चार दिन रुकेंगे यहाँ पर हम।
अच्छा, यहाँ कुछ और अन्य बातें हैं, इतिहास की कुछ जानकारी है आपको?
इतिहास जानकारी हमको भी महाराज जी को मालूम हमको नहीं मालूम तो उनके लिए इनके साथ लड़के हैं।
यहाँ जानकारी।
हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं। भाई साहब, नाम क्या है आपका?
सुरेंद्र यादव नाम है मेरा।
तो यहाँ पर जो कार्तिक पूर्णिमा पे मेला लगता है, इसके इतिहास के बारे में कुछ जानकारी बताएंगे?
कार्तिक पूर्णिमा का मेला बहुत भव्य लगता है यहाँ। और ये हमको भी नहीं मालूम है, हमारे पूर्वज थे उनको भी नहीं मालूम है कब से लग रहा है। इसमें ये सतयुग से यहाँ की परंपरा चली आ रही है। सतयुग में जैसे ये राजा नहुष थे, इन्होंने जो है तपस्या किया। तपस्या ऐसी किया कि इन्होंने इनको जो है इंद्रप्रस्थ प्राप्त हो गया। इंद्रप्रस्थ प्राप्त होने के बाद इनको जो है इंद्रासल मतलब मिल रहा था। तो इनको एक सोच आ गई कि मैं सबसे पहले जो है इंद्राणी को अपने कब्जे में लाऊं। तो ये जो है ऋषियों की पालकी में जो है चले आ रहे थे। इन्होंने सोचा, रास्ते में चले आ रहे थे, इन्होंने सोचा कि जल्दी चलो सर्प की तरह। तो ऋषि जो थे वो श्राप दे दिए, तो वो जो है सर्प योनि में आ गए। फिर सर्प योनि में तो आ गए तो उनको ये हुआ कि अब हमारा उद्धार कब होगा। उसके बाद उन्होंने कहा उद्धार आपका द्वापर में होगा जब आपके पूर्वज आएंगे। द्वापर जब आया तो पूर्वज यही यक्ष जो तालाब था, इसका नाम है चंद्र सरोवर, सामने है तालाब। यहाँ पर जो है वही महाभारत के पांच प्रश्नों के उत्तर थे कि यह पृथ्वी से ऊंचा स्थान किसका है, आकाश से ऊंचा स्थान किसका है, वायु से गतिमान क्या है। इसी तरह के पांच प्रश्न जो थे उन्होंने उत्तर दिया। युधिष्ठिर ने तभी से जो है उनका उद्धार हो गया। अहि माने सर्प और निवार माने उद्धार। तब से इस गांव का नाम जो है अहिनवार पड़ा।
तो ये थे हमारे साथ मंदिर कमेटी के लोग जिनका, जिन्होंने मंदिर के इतिहास के बारे में बताया।